हेलो फ्रेंड्स, welcome back to my channel Candies kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँ Jodhpur के बहुत ही प्रसिद्ध सहगार के मिर्चीबड़े। ये जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इन मिर्चीबड़ों को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने तीन आलू को अच्छे से बॉईल करके कद्दूकस कर लिया, साथ ही दो हरी मिर्ची को भी बारीक कट कर लिया है और इसके बाद हाफ कटोरी धनिया को भी मैंने अच्छे से कट कर लिया है। इसके बाद गैस पर रखी मैंने कढ़ाई, इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच ऑयल। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, इसके अंदर डालेंगे हाफ चम्मच जीरा और साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद जो हमने आलू को बॉईल करके कद्दूकस किया था वो इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद सारे मसाले इसके अंदर ऐड करेंगे। तो इस तरह मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और इसके बाद इसमें डालेंगे हाफ चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा लाल मिर्ची पाउडर, वन एंड फोर चम्मच हल्दी पाउडर और टेस्ट के हिसाब से इसमें डालेंगे सेंधा नमक। इसके बाद इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर और दो चम्मच इसमें डालेंगे मूंगफली को मैंने इस तरह बारीक कर लिया है। इसके बाद इसको डाल दिया है कढ़ाई के अंदर। साथ इसमें डालेंगे एक नींबू का रस और जो हमने बारीक कटी हुई धनिया है वो भी इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर इस तरह आप सहगार का जो मिर्ची बड़ा का मसाला बनाएंगे वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इस तरह हमारा जो मसाला है वो बनकर तैयार हो चुका है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट के अंदर इन मसालों को ठंडा कर लेंगे। इसके बाद जो मिर्ची बड़े का घोल बनाएंगे हम, तो मैंने लिया है एक कटोरी सिंगाड़े का आटा और साथ ही इसमें लेंगे एक कटोरी राजगिरी का आटा। दोनों आटा मैंने बराबर लिया है। आप चाहे तो एक आटे से भी इस मिर्ची बड़े को बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से नमक और थोड़ा सा काले मिर्ची का पाउडर। अच्छे से पहले इसको मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसके अंदर डालेंगे पानी। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक साथ पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। अगर डालेंगे तो ये जो बैटर हम बना रहे हैं, घोल बना रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा और जो हमारे मिर्ची बड़े हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो इस तरह मैंने लगभग एक गिलास इसके अंदर पानी डाला है और इस तरह अच्छे से मिक्स करते हुए एक अच्छा सा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छा सा घोल बनाकर तैयार कर लिया। ये घोल ना तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। इस तरह के हम घोल को बनाकर तैयार कर लेंगे और इसे 10 मिनट साइड में रख लेंगे। इसके बाद मैंने ली है हरी मिर्ची, इसको पानी से धो के अच्छे से कपड़े से साफ़ कर ली है और इसके बाद इसके जो आगे का हिस्सा है वो कैंची से कट कर लेंगे। अगर आपके पास मोटी वाली मिर्ची है उससे भी आप ये मिर्ची बड़े बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके बाद चाकू से इस तरह बीच में कट लगा देंगे और इसके अंदर की जो सीड है वो इस तरह बाहर निकाल देंगे। इस तरह सारी मिर्ची को इस तरह मैंने बनाकर तैयार कर लिया है और इधर हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से ठंडा हो चुका है।
और इसके बाद इस मसाले को इस हरी मिर्ची के ऊपर अच्छे से लगा देंगे। एकदम अच्छे से दबा के लगाएँगे मिर्ची के अंदर ताकि अच्छे से ये लग जाए और बाहर बिखरे नहीं। इस तरह हाथ से अच्छे से दबाकर इसके ऊपर अच्छे से ये मसाला लगाकर तैयार कर लेंगे। ये जो मिर्ची बड़े हैं, खासकर फास्ट में बनाए जाते हैं तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इस तरह मैंने इस मिर्ची के ऊपर अच्छे से ये मसाला लगाकर तैयार कर लिया। बाकी की मिर्ची को भी इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह मैंने मिर्ची के ऊपर अच्छे से मसाला लगा लगा दिया है और इधर हमारा जो बैटर मैंने रखा था वो भी दस मिनट हो चुके हैं। इस बैटर के अंदर इस मिर्ची बड़े को अच्छे से डालकर इस तरह इस घोल को ऊपर इस तरह लगा लेंगे। तो इस तरह मैंने हरी मिर्ची जो हमने मसाला बना के लगाया था, इसको इसके ऊपर ये बैटर को अच्छे से लगा देंगे और इसके बाद इसको गर्म ऑयल के अंदर डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो इधर मैंने गैस पर कढ़ाई के अंदर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इस मिर्ची को इस तरह कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इस तरह इसको धीमे आंच पर अच्छे से इस मिर्ची को फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में इस तरह पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ़ से अच्छे से फ्राई हो जाए। तो आप देख सकते हो हमारे जो मिर्ची बड़े हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और इसको अब ऑयल से बाहर निकाल देंगे। तो आप देख सकते हो हमारे जो सहगार के मिर्ची बड़े हैं वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। दिखने में जितने अच्छे उतने खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो इस तरह बाकी के जो मिर्ची बड़े हैं उसको भी इसी तरह ऑयल के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर फास्ट के अंदर इसमें कुछ मैंने ऐसी चीज़ डाली है जो आप नहीं खाते हो, उन चीज़ों को आप हटा सकते हैं और इस तरह इन मिर्ची बड़ों को बनाकर तैयार कर लें। तो मीडियम आंच पर मैंने इन मिर्ची बड़ों को अच्छे से इस तरह फ्राई कर लिया है और जब ये मिर्ची बड़े अच्छे से फ्राई हो जाए तो इन मिर्ची बड़ों को इस तरह ऑयल से बाहर निकाल देंगे। तो इस तरह मैंने सारे मिर्ची बड़े हैं वो इस तरह बनाकर तैयार कर लिया। आपको मेरी ये सहगार के मिर्ची बड़े की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो मिलता है एक नई रेसिपी के साथ।